वेलकम तो डॉक्त और एन वाईयर यूट्यूब चैनल आज का जो टॉपिक है यह प्लांट किंग्डम का लास्ट टॉपिक है प्लांट लाइफ साइकल और अल्टरनेशन अप जेनरेशन इसको हम आज इस वीडियो में डिसकस करेंगे प्लेस टेक एस इंचार प्लांट में जो होता है ना दू चीजे होते हैं एक होता है है अपलाइड दूसरा जो होता है डिपलाइड मलब दूनु सेल होते हैं जब इसमें दूनु सेल क्या होते हैं मलब एक होती है है इसको एन से डिनोड करते हैं दूसरा होता है डिपलाइड इसको टू एन से करते हैं तो यहां पर क्या होते हैं दोनुत सेल youtube ऑजाती है माइट अब यह माइटासस क्या होता है यह मैटासस में एक सेल है हम इसमये इस फphempen कि मिटासस फो इसकों बोलेंगे हम तो यह क्या करेगा डिवायड करेगी 2 cells में 2 क्या बनेंगे फिर से यह डिवाइड करेगी तो इस तरीके से जो होता है ने कि एक सेल बहुत सारे cells बनाते हैं लेकिन chromosome number जो होता है वो सेम रहता है chromosome number में कोई change नहीं होती है तो इस तरीके का जो cell division जो होता है इसको बोलते हैं यहां पर chromosome सेम रहता है। इसको बोलते हैं एक्वेशनल दियोजन, कभी जब cell gen पढ़ था तो वहां पर इसको और एक्स्पेंड करें। तो प्लांट जो होते हैं है मायटासील से जो हपलाइड सेल हो यह डिपलाइड तो घया मिलाइड से डीवाइड हो जाती है जो हपलाइड जो होती है हपलाइड सेल यह वाली जब यह डिवायड करेंगे तो यह क्या बनाते है rectang Haha इस से से वह गयम संधिकिन के आते हैं गयमितोफाइट से यहां ऑखता इसे तरीके से अगर हम देखेंगे फिर इसमें होता है वह और से जैसे हम ने पढ़ा है फटलाइजेशन में मुलब मेल गयमेट आएगा फिर फिवेल वो सेल होगी तो उस तरह के से क्या होगा जाएगोट बनेगा जब यह जाएगोट हो जाएगा यह जब डिवाइड हो जाएगा तो यह क्या मनाएगा टिपलाइड प्लांट बाड़ी बन पिर आएगा सुपोरोफ़ाइड फिर से स्पोरिस नेगे वेजाएगोट बने एगाएगो बनेघ्याओ भी पिर से क्या बनाएगा सुपोर फाइड यह क्या होता है यह when can के कि यहां पर नहीं निकाना की शिख सवह को बोले processes हो इसे को बोलते है अलटरशन जो बना हिma यह चोटा है यह बड़ा है यह कितनी देर तक करकता है यह हमें कुछ लइफ साइकल से पता चलते हैं तो अब हम देखेंगे कुछ तुलिफ लिफ साइकल उसमें से सबसे पहला ऐप और दोनटिक लाइप साइकल अब यहां पर क्या होता है ж ing green जो होता है यह जब बनता है मियासे से, जाइगोड बन गया है यहाँ पर, जाइगोड क्या रहता है, यह रहेगा यहाँ पर 2N मैं इसको अठे से explain कर दोगा, जब इस जाइगोड का मियासे हो जाएगा, मियासे एक और cell division होता है, मैं अगर मेरे पास डिपलाइड प्लाइड बाड़ी होगी डिपलाइड मतलब 2N तो यह क्या करेगी यह जब सेल डिजन करेगी तो उसमें क्या होगा यहां पर 46 ख्रोमोजोम होगे तो यहां पर आएगा 23 अभी आप इतना ही याद रख लिजे यहां पर 23 आएगा 23 दोनों सेल में में तो मिलब के अंहके छोडो वह स्रीश चैपे 23 तो 23 यह पर रणुग होगा तो यहां पर जो व्यासेड हो जाती इस क्या होता है हैपलाइड श्बाइड राएगा म्यासेड हो जाएगा स्पोर जाएगे जो श्बार पैर अच्दोन लांगा हैपलाइड दॉपस गाएड स्प्रो यह बनाएगा सब्सक्स घाएंट ओपाइट से मthemесяं इपर यह ना हो जाए गा आखोट साइग्ट अगर हम यह देखेंगे ना यह पूरा जो हुने यहां से consider यह पूरा रेजन जो होता है इसको बोलते है इतने इतने सा रेजन रहता है सुपरोफाइट और यह पूरा बड़ा जो रेजन होता है यह गैमटोफाइट रेजन होता है तो इस तरीके का जो लाइफ साइकल होता है जिसमें जो सुपरोफाइट जो होता है मतलब छोटा ही हो होता है मतलब हम other world's में कह सकते है single cellar रहता है superophyte और यह जो gamit of fight बड़ा रहता है other world's में हम इसको कहेंगे multi cellular रहता है बड़ा मतलब बहुत सारे cells रहता है तो उस तरीके क्या होगा उसको बलते है haplontic life cycle अब इसमें और क्या रहेगा दूसरा यह छोटा ही रहेगा कम ही एक युनिसेलर रहेगा single cellar रहेगा superophyte इसलिए जो superophyte जो रहता है इस haplontic plant में यह dependent रहता है gamit of fight बहुत जब यह dependent रहेगा gamit of fight इसका मतलब क्या होगा इस जो plant होगा जो gamit of fight होगा इस फोटो संथीज करेगा तभी ना फूल बनाएगा तभी superophyte इसमें dependent रहेगा दूसरा क्या होगा इक gamit of fight इस फ्री लीविंग होगा कुछ examples हम देखेंगे जिस जहां पी यह जो haplontic life cycle जो होता है present होगा वालब यह mostly ज्यादा तर algae में होता है इसके बाद हम पढ़ेंगे दूसरा लाइप साइकल वो होता है डिपलांटिक life cycle जो होता है यहां पी क्या होता है जैसे हमने पढ़ाता है gamitofite बड़ा रहता है multicellular रहता है यहां पी सिंपल है superophyte जो होता है यह हमेशा deployed रहेगा और dominant रहेगा photosynthetic रहेगा और independent रहेगा इस तरीक से जो gamitofite रहेगा यह single cell रहेगा यहां पे यहां पे gamitofite multicellular रहा था यहां पे क्या रहेगा gamitofite single cell रहेगा तो इस तरीका का जो life cycle होता है इसको बहुत है इस प्लाइंटिक इसमें क्या होगा अगर आप लोग को इस डैग्राम से देख रहा होगा यहां से पूरा रिजन जो होता है इस डैग्राम का वो होता है superophyte यह वाला पूरा रिजन मेंने green green से थोड़ा थोड़ा इसको decade किया है यह पूरा जो होता है superophyte region होता है तो यह क्या होता है multi cellular रहता है तो अगर हम देखेंगे छोटा सा portion जो होता है इसका यह gametophyte रहता है तो gametophyte क्या रहता है चोटा रहता है unicellular रहता है कभी किसमें फियो sellers भी होता है तो यह पूरा हो लिए इस किसमें dependent रहेगा इस sporophyte में इस तरीके से अगर हम देखेंगे यह जो sporophyte जो है ना फिर यह फोडो संत्रिक होगा और यह independent होगा और यह जो gametophyte होगा यह sporophyte पर independent रहेगा कुछ examples देखेंगे जहां पर जिन इस तरीका का life cycle प्राज़न होता है एक algae है जिसको नाम है FUKUS इससमें यह alga जो होता है इस alga में यह लाइप साइकल प्राज़न होता है मुझब इस में बागी जो होता है बाग्य algae में है प्लानटिक लाइप साइकल प्राज़न होता है जितने हम बीहीं थैपलाइप साइकल तो यहां पर क्या होता है जैसे हम नहीं धेखा यह वाला पोर्चन मल्टिसीलर रहता है यह वारा पोर्चन शेल्ट रहता है तली कि यह वाला रिजन जो होता है है single cell it रहता है यह multi स्ल्ल्डर रहता है है आप लो मिनस हापलो भी हपलोंटिक लाइपक्ल भी डिपलोंटिक रायप दूनों दूनों मिलके नया एक cycle मेरिक अन्य इसको नाम की है यहां पर क्या होता है इस तरीके का लाइफ साइकल जो होता है वो होता है वह है गेमटोफाइट वो जो सुपोरोफाइट होता है शौटली वोड होता है और यह टोटली डिपेंटेंट रहता है इस गेमटोफाइट भी इसके लिए एनकोरेजर नूट्रिशन के लिए इसमें एक्जाम्पल देखेंगे जिकनी भी ब्रयोफाइटास हो जो हमने लास्ट इस गेमें लिए पड़ो ग्यातों ब्रयोफाइट था हो कुछया है और यह टॉर्टमटे लाएफिपीट क सैखला है । चस्टोक वह मेलेटिक लिए पर्शिललाइट वीचेsn rubbish ओसे हैं भी मॉल्टेयोर रहता है यह को आप लोग को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब कर दिजएगा वीडियो को लायक और शेयर कर दिजएगा थेंक्यू